अलो वियर्स दस्वी विज्ञान त्रेमासिक परिक्षा का पेपर हम देखने वाले हैं और त्रेमासिक परिक्षा आपकी चल रही है इसी के अनुसार आपको तयारी करनी है तो प्रेश नमबर पहला है सही विकल्प चुनकर लिखिए इसका पहला प्रिशने खार्दि पधार्तों का कार्बन डै अक्साइट और पानी में तूटना किस प्रकार की अभिक्रिया है उश्मा शोशी थर्मिट अभिक्रिया उश्मा शेपी या उर्जा परिवर्तन के बिना अभिक्रिया तो इसका उत्तर होगा उश्माश AP अभिक्रिया इसके बाद दूसरा है Fe2O3 धन 2Al इससे बना है Al2O3 धन 2Fe तो यहाँ पे पूछा गया है उपर दी गई अभिक्रिया है सयोजन, वियोजन, विविस्थापन या विस्थापन अभिक्रिया इसके बाद अगला प्रश्ण है किसी रासाइनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पधार तक कहलाते हैं उत्पाद, अभिकारक, योगी क्या मिश्रन तो इसका उत्तर है अभिकारक अगला है Hydrogen का योग यहम उक्सिजन का रास कहलाता है Hydrogen का योग यहम उक्सिजन का रास कहलाता है अपचयन, रेडोक्स, उपचयन, संग्षारण अभिक्रिया तो इसका उत्तर होगा अपचयन अभिक्रिया इसके बाद अगला प्रश्ण है तूटी हड्यों को जोडने के लिए प्लास्टर चड़ाते समय किस पदार तका उप्योग होता है तूटी हड्यों को जोडने के लिए प्लास्टर चड़ाते समय किस पदार तका उप्योग होता है तो यह उप्शन दे रखे धावन सोडा, बेकिंग सोडा, प्लास्टर आप पेरिस या ब्राइन तो इसका उत्तर है लैक्टिक अमल अगला है केक वा पावर उटी बनाने में किस पधार्द का उप्योग होता है धावन सोडा, बेकिंग सोडा, प्लास्टर आपेरिस या ब्राइन तो इसका उत्तर है बेकिंग सोडा ठीक है केक वा पावरोटी बनाने में बेकिंग सोडा का उप्योग होता है इसके बाद अगला है अपच का उपचार करने के लिए निम्न में से किस उश्यदी का उप्योग होता है अपच का उपचार करने के लिए निम्न में से किस उश्यदी का उप्योग होता है एंटिबायोटिक, एनालजेसिक, एंटेसिट या एंटिसेप्टिक, तो इसका उत्तर होगा एंटासिट प्रेश्टमबर दूसरा है रिक्तिस्थान भरिये, इसका पहला प्रेश्टम है मानव शरीर में उक्सिजन परिवहन के लिए उत्तरदाई वर्णक होता है मानव शरीर में उक्सिजन परिवहन के लिए उत्तरदाई वर्णक क्या होता है तो यहां हम लिखेंगे हीमोग्लोबीन हीमोग्लोबीन जो है यह उक्सिजन के परिवहन के लिए उत्तरदाई होता है हेमोगलोबिन इसके बाद दूसरा है पादपो में जलका सववन उत्तक द्वारा होता है तो यहां आएगा जायलम उत्तक द्वारा तीसरा है कपाल तंत्रिकाओ और मेरू तंत्रिकाओ से मिलकर तंत्रिका तंत्र का निर्मान होता है तो यहां पे उत्तर आएगा परीधिय त तंत्री का तंत्र का निर्मान होता है। मनुष्य में प्रतिवर्थी क्रिया का केंद्र होता है। इसके बाद अगला प्रिश्ण है, मनुष्य के मस्तिश्क में सोचने वाला भाग होता है। तो मनुष्य के मस्तिश्क में सोचने वाला भाग प्रमस्तिश्क होता है। इसके बाद अगला है, दो तंत्री का कोशिकाओ के मध्य खाली स्थान को करते हैं। तो इस प्रकार से रिक्तिस्थान भरेंगे। इसके बाद जो प्रश्ण नमबर तीसरा है, एक वाक्य में उत्तर लिखिए। इसका पहला प्रश्ण है, चांदी के आबूशन पर काली परत किसकी होती है। इसके बाद अगला है, C-A-O-C-L-2 का प्रचलित नाम क्या है। तो इसका प्रचलित नाम है विरंजक चूर्णा, ठीके उत्तर आएगा विरंजक चूर्णा। इसके बाद तीसरा है, किस धमनी में V-O-X-Y-N-I-K-R-T-R-U-D-H-R-P-R-V-A-H-E-T-H-E-T-H-E-T-H-E-T-H-E-T-H-E-T-H-E-T-H-E-T-H-E-T-H-E-T-H-E-T-H-E-T-H-E-T-H-E-T-H-E-T-H-E-T-H-E-T-H-E-T-H-E-T-H-E-T-H-E-T-H-E-T-H-E-T-H-E-T-H-E-T-H-E-T तो इसका उत्तर होगा इंसूलिन, ठीके इंसूलिन हार्मोन की कमी से मदु में रोख होता है, अगला प्रिशने यहाँ पर दे रखा है, एक आपतित कीरण सम्तल दरपन पर 30 डिगरी का आपतन कोण बनाती है, तो परावर्तन कोण का मान क्या होगा? ठीके, आपतन कोण 30 ड गरी का होगा, क्योंकि आपतन कोण और परावर्तन कोण बराबर होते हैं, इसके बाद अगला है, प्रिश्म के दो फलकों के बीच का कोण क्या कहलाता है? तो प्रिश्म के दो फलकों के बीच का कोण प्रिश्म कोण कहलाता है? इसके बाद अगला प्रशने सही जोडिया ब प्तल लेंस, एक सरल रेखिय पत और डायोप्टर, उसी प्रकार कॉलमब में है, घने जंगल के वितान से सुर्य प्रकाश का गुजर्ना, इंद्र धनुष, वायु मंडली अपवर्तन, दुंदला दिखना, प्रकिर्नन, प्रकाश की रण, लेंस की शमता, और बीच में मोटा तथा किनारों पर पतला, तो इसकी जोड़ी बनाएंगे, सबसे पहले नेतर रोगे, तो नेतर रोग होता दुंदला दिखना, तो पहली इससे बनेगी, दूसरा है टिंडल प्रभाव, और इसका धारन है गहने जंगल के वितान से सुर्य का प्रकाश गुजर्ना, तो दू दूसरे का एंसर ये होगा, इसके बाद है आकाश का निला रंग, तो इसका उत्तर होगा प्रकिर्नन, ठीके आकाश का निला जो रंग है प्रकिर्नन के कारण दिखाए देता है, अगला है तारों का टिम्टि माना, तो तारों का टिम्टि माना, जो है वायु मंडली अपव अपवर्तन, ठीके वायू मडली अपवर्तन के कारण होता है, अगला स्पेक्ट्रम, तो स्पेक्ट्रम का उधारन है इंद्रधनूश, इसके बाद है उद्तर लेंस, इसकी जोड़ी बनेगी बीच में मोटा तथा किनार उपर पतला, अगला है एक सरल रेखिये पत्थ, यह ह होगा प्रकाश, कीरण और डायोप्टर जो है, ठीक है डायोप्टर है, लेंस की शमताम आपने के लिए उप्योग किया जाता है, तो इसकी जोड़ी यहां बनेगी इस प्रकार से, इसके बाद हम दो-दो नंबर के प्रश्णों को भी देख लेंगे, तो प्रश्ण है इसी रासानिक अभिक्रिया की पहचान के दो लक्षन लिखिये, अथ्वा खाद्य पधार्तों को विकरत गंदीता से बचाने के दो उपाय लिखिये, इसके बाद अगला प्रश्ण है निम्नक के सुत्र लिखिये, प्लास्टर आफ पेरीज, बुझा हुआ चूना, और इस सारे ही प्रश्णों के उत्तर हम अगले वीडियो में करेंगे, तो इसके लिए आप चैनल को देखते रहें, जिससे के आपको सारे नोटिफिकेशन मिलते रहें, और आपकी संपुर्ण तयारे अच्छे से हो, इसके बाद अगला प्रश्ण है, पोधो में प्रकास का रासनिक समेकरन भी लिखिए, और इसके अथ्वा में ही विशम पोशी पोशन की परिभाशा लिखिए, इसके बाद अगला प्रश्ण है, रक्तो लसीका में दो अंतर लिखिए, अथ्वा रूधीर के दो कार्य लिखिए, इसके बाद अगला प्रश्ण है, आयोडिन प्रतिवर्ति क्रिया के दो धारन लिखिए और इसके अथ्वा में हैं पादप हारमुन के पोधों के लिए दो महत्व लिखिए इसके बाद जो अगला प्रिश्ण हैं अपसारी लेंस के दो गुण लिखिए अथ्वा अभिसारी लेंस के दो गुण लिखिए अगला है उत्त पारे टिम्टिम आते हैं परन्तु ग्रह नहीं क्यों। अगला प्रश्न है रेतिना पर किसी वस्तु प्रतिभिम किस प्रकार का बनता है अथवा दूर दृस्टी दोश क्या है। इसकी बाद प्रश्नमबर 17 है रेडोक्स अभिक्रिया क्या है। प्रासानिक समेकर्ण लिखकर उपचैन एवं अपचैन अभिक्रिया को दर्शाईए अथवा जब चुने के पानी में कार्बंडे अक्सेट गेस प्रवाहित की जाती है तो चुने का पानी दूधिया हो जाता है क्यों इसके बाद जो प्रशनेवत तीन नमबर का है वायवी और वायवी श्वेशन में तीन अंतर लिखिये अथवा माइटो कॉंड्रिया को कोशिका का विजलिघर क्यों कहते हैं तो इस प्रकार से हमने कक्षा दस्विज्ञान के ये जो मॉडल पेपर देख लिया और इसी तरह का पेपर आपकी एक्जाम में आएगा इस पेपर में इसे भी अधिकतर प्रश्ण आपकी एक्जाम में आने वाले हैं और इसके साथ ही महत्पुन प्रश्णों के वीडियो भी चैनल पर आही रहे हैं तो आप लगाता रेदी चैनल को देखते रहोगे तो आपको सारे इंपोर्टन क्वेश्चन मिल जाएंगी और एक्जाम की त्यारी किस तरह से करने वा त्यारी भी हो जाएगी तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए